Hello everyone, welcome back to the channel. मैं हूं SAURABH DAHIVADKAR, आपका मैथमेटिकल एंड मोटिवेशनल मेंटर, जिसका, जिसका बेसब्री से सभी को इंतजार था, वो BEE का सेशन नंबर 2 आ चुका है। तो चलिए, स्वागत नहीं करोगे हमारा, शुरुआत करते हैं इस BEE के सेशन नंबर 2 को, जहां पे हम लोग को आज पढ़ना है basic concepts, basic concepts of DC circuit, right. ऐसा DC circuit का बेसिक कॉन्सेप्ट है जो अपने को पूरे के पूरे BEE में लगने वाला है यार, पूरे के पूरे BEE में ये यूजफुल है, राइट। जैसे आप पढ़ सकते हो अपने स्क्रीन के ऊपर, टॉपिक का नाम है Ohm's law and its applications, right. जो बचपन से हम लोग पढ़ते आ रहे हैं, Ohm's law क्या है, क्या है ये Ohm's law, ये अप्लाई कहाँ कहाँ पे होता है, तो आज उसकी बारी आ चुकी है जनाब। तो चलिए without wasting any more time आगे बढ़ेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एज यूजुअल सभी बच्चों को गुजारिश रहेगी, अपने इस सेशन को, अपने इस दरबार को ज़रूर आपकी लाइक की ज़रूरत है। फटाफट से अपना एक एक लाइक ठोक दीजिए इस वीडियो को एंड अपने फ्रेंड्स तक, ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स तक इसको शेयर करिए, क्योंकि BEE ऐसा एक सब्जेक्ट है जिसको अगर पहला चैप्टर क्लियर नहीं हो पाया, राइट, अगर फर्स्ट चैप्टर क्लियर नहीं हो पाया तो बहुत प्रॉब्लम हो जाएगा, because first chapter is DC, next is AC circuits, next is transformer, three phase circuit, semiconductors, ये सब में अपने को Ohm's law की ज़रूरत है, किरचॉफ्स लॉ की ज़रूरत है, और ये सब कुछ अपने को इस वीडियो के अंदर सीखने मिलने वाला है। सेशन नंबर 2 और सेशन नंबर 3 में अपने को ये सीखने मिलने वाला है, तो ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स तक इसको ज़रूर शेयर करिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना है आपको। कहाँ पे मिलेगा ये सब्सक्राइब? बिल्कुल नीचे जो लाल वाला क्यूट सा बटन है ना, उसको बिल्कुल दबा दीजिए या कुछ भी फेंक के मारिए, लेकिन सब्सक्राइब हो जाना चाहिए, राइट। और, और जनाब आप हमें फॉलो भी कर सकते हो इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे, as well as WhatsApp group है अपना, जो काफ़ी लोग आजकल वहाँ पे ज्वाइन हो रहे हैं, काफ़ी लोग को वहाँ पे फ़ायदा हो रहा है। तो व्हाट्सएप ग्रुप है, टेलीग्राम चैनल है अपना, उन दोनों का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। फटाफट से उस लिंक पे क्लिक करिए और बाबा की दरबार में ज्वाइन हो जाइए। कम ऑन, एक बार वापस फटाफट से क्लिक करिए और बाबा की दरबार में ज्वाइन हो जाइए, राइट जी। तो चलिए शुरू करते हैं, जिसका नाम है Ohm's law.
OHM'S LAW. अच्छा, OHM'S LAW से पहले मेरे को कौन सी कौन सी चीज़ों के साथ वाकिफ होना पड़ेगा, कौन सी कौन सी चीज़ें मुझे पता होनी चाहिए, उन चीज़ों के बारे में पहले हम लोग पढ़ लेते हैं। The first thing that is nothing but सबसे इंपॉर्टेंट जिसको हम लोग कहते हैं रेजिस्टर, राइट। क्या कहते हैं? रेजिस्टर। जो आर होता है जिसका यूनिट होता है ओम। अभी आप कहोगे जनाब ये OHM'S LAW और ये ओम का कोई रिलेशन है क्या? हाँ जी ज़रूर रिलेशन है। क्या रिलेशन है वो मैं आगे जाके आपको बताने वाला हूँ। तो ये पहले हो गया रजिस्टर। उसके बाद की अपने को ज़रूरत है वो है अपनी बैटरी, जिसको आप यूजुअल लैंग्वेज में कहते हो सेल, राइट, सेल, या फिर हम लोग उसको कहते हैं बैटरी, राइट। बैटरी जहाँ से अपने को क्या प्रोवाइड होता है, वोल्टेज प्रोवाइड होता है, राइट। इसको आप ई से डिनोट कर सकते हो, वी से डिनोट कर सकते हो, what ever you want, सबका मीनिंग एक ही होता है। Any doubt, any confusion, right. जो ऐसी नॉर्मल वायर दिखेगी उसको हम लोग यूजुअली कहते हैं कंडक्टर, उसको हम लोग यूजुअली क्या कहते हैं, कंडक्टर। ये जो दो मैं यहाँ पे एंड में ये दिखा रहा हूँ इनको कहते हैं ports, P O R T S, ports. Ports मतलब क्या, जहाँ पे आप अलग-अलग वायर्स को ज्वाइन कर सकते हो, राइट। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट और बेसिक चीज़ है जिसको आपको पता होना बहुत ज़रूरी है। जो बच्चे सुन रहे हैं ना, मैं उनको एक ही दफ़ा कहना चाहता हूँ यार, जो आज OHM'S LAW आप पढ़ोगे ज़िंदगी भर भूलोगे नहीं। बिल्कुल मैं आपको एक फ़ोटो के साथ OHM'S LAW explain करने वाला हूँ, बिल्कुल प्रैक्टिकल एप्लीकेशन तो दिखाना ही है, लेकिन डे टू डे लाइफ में जो झगड़ा होता है ना, वहाँ पे OHM'S LAW कहाँ दिखेगा ये आज आपको सिखाने वाला हूँ। यही तो ENGINEERING की खासियत है जनाब। तो चलिए शुरू करते हैं इस OHM'S LAW की तरफ। ये है अपना OHM'S LAW, इसको ध्यान से पढ़ेंगे। OHM'S LAW states that the relationship between electric current and potential difference, मतलब क्या, इलेक्ट्रिक करंट मतलब अपना क्या है, I है, राइट, एंड पोटेंशियल डिफरेंस मतलब क्या, V है। तो V और I के बीच में का ये क्या दिखाता है अपने को, रिलेशनशिप दिखाता है, राइट। सेकेंड इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, the current flows through most conductors is directly proportional to the voltage applied to it. बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। इसका मतलब क्या है, करंट क्या फ्लो हो रहा है, I, which is directly proportional to the voltage, that is V is directly proportional to I, otherwise I is directly proportional to V. दोनों में से कुछ भी कहो, सबका मीनिंग एक ही है, राइट। मतलब जो करंट फ्लो हो रहा है वो कंडक्टर से, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके साथ है, वोल्टेज के साथ है। इन अ सिंपल मीनिंग क्या, वोल्टेज बढ़ा तो करंट भी बढ़ा, कम ऑन, वोल्टेज बढ़ा तो करंट भी बढ़ा। हाँ जी, ये देखो, ये क्या है, वोल्टेज बढ़ा तो करंट भी बढ़ा, लेकिन जनाब एक पॉइंट के और आपको ये देखने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि वोल्टेज बढ़ रहा है, करंट भी बढ़ रहा है, दोनों के दोनों बढ़ेंगे तो यार वहाँ पे तो ब्लास्ट होना चाहिए, है ना, धमाका होना चाहिए। इसको रोकने के लिए, इसको रोकने के लिए किसकी ज़रूरत होती है? इसको रोकने के लिए मुझे ज़रूरत होती है जनाब, यहाँ पे आज मैं बताने वाला हूँ, इसको रोकने के लिए ज़रूरत होती है इस आर की। ये आर मतलब होता है रेजिस्टर, ये आर मतलब होता है resistor, T O R, resistor is a component, resistance is its property. Are you getting my point? Resistance is its property, resistor is nothing but a component. इन दोनों में बिल्कुल गड़बड़ नहीं करनी है, राइट। देखो वोल्टेज एंड वोल्ट ये दोनों अलग-अलग होता है। वोल्टेज अप्लाई किया जाता है, वोल्ट उसका यूनिट है। कुछ समझ में आ रहा है, राइट? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो इन तीनों के बीच में, मतलब वी, आई और आर, इन तीनों के बीच में, इन तीनों के ऊपर अपना OHM'S LAW क्या है, डिपेंड है। अपना OHM'S LAW क्या है, डिपेंड है। Are you getting my point? तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी आप कहोगे सर जैसे जैसे करंट बढ़ रहा है वैसे वैसे वोल्टेज बढ़ रहा है, तो इनको रोकने के लिए, रोक लगाने के लिए बीच में कौन आके बैठा है, रजिस्टर आके बैठा है। और ये रही बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार डायग्राम आपके सामने। यहाँ पे क्या देखने मिल रहा है आपको, देखो देखो देखो, यहाँ पे देखिए, ये है वोल्ट भैया, हाँ जी, जो वोल्टेज है, जो अपने कंडक्टर, ये जो आपको ब्लू कलर वाली ये जो लाइन दिख रही है ना, ये जो मैं शेड कर रहा हूँ अभी, ये जो लाइन है ना, ये कंडक्टर है। ये क्या है, कंडक्टर है। तो कंडक्टर के अक्रॉस क्या जाता है, वोल्टेज जाता है। कम ऑन मेरे साथ, कंडक्टर के अक्रॉस क्या जाता है, वोल्टेज जाता है। तो वोल्टेज अंदर घुसने की कोशिश कर रहा है, है ना। वोल्टेज जैसे जैसे बढ़ रहा है उसको वो पुश करने की कोशिश कर रहा है। किसको पुश करेगा, किसके फॉर्म में पुश करेगा? वोल्टेज खुद नहीं जाता, वोल्टेज डरपोक है। क्या है, डरपोक है। वो किसको भेजता है, वो भेजता है करंट को। तो ये जो ब्लू वाला बंदा है ना, ये करंट है। ए मतलब क्या है, एम्पियर। ए मतलब क्या है, एम्पियर, उसका unit. Are you getting my point? अभी ये ना वोल्टेज धक्का मार रहा है, भेज रहा किसको है, करंट को भेज रहा है। तो यार करंट भेज रहा है, वोल्टेज भी धक्का मार रहा है, करंट जा रहा है, मतलब दोनों के दोनों घुस पड़ेंगे वहां पे। तो उनको रोक लगाने के लिए, तो खींचातानी करने के लिए कौन आता है, ये आता है अपना रजिस्टर। बिल्कुल ये विलन की तरह काम करता है, ये रजिस्टर है, इसको रोक लगाने की कोशिश करेगा, रोक लगाने की कोशिश करेगा। एंड ये ढूंढा है अपने ओम भैया ने, जो है सबका बाप। बाप क्यों कहा मैंने, क्योंकि सब इसमें यूज होता है जनाब, इसके बिना कुछ भी नहीं हो सकता, राइट जी, इसके बिना कुछ भी नहीं हो सकता। तो ये OHM'S LAW जो है ना, ये OHM'S LAW यही कहता है कि V is directly proportional to I, लेकिन उसको रोकने के लिए मुझे ज़रूरत होती है रजिस्टर की।
उसे रोकने के लिए मुझे ज़रूरत होती है रजिस्टर की। Any doubt, any confusion, right? ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ अपन यहाँ पे पढ़ रही है, ये डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी इसी डायग्राम को मैं एक और अंदाज में बताना चाहता हूँ, एक दूसरे वे में। दूसरे वे में मतलब कहाँ पे, देखिए ये झरना है, है ना, ये अपना डैम है, डैम, राइट। देखो डैम में आपने ऑब्जर्व किया रहेगा, एक साइड पे बहुत ज़्यादा पानी है, कम ऑन, कैसे, बहुत ज़्यादा पानी है। फिर बीच में ना वॉल डाल दी उन्होंने, बहुत बड़ी वॉल रहती है जिसको हम लोग कहते हैं डैम, है ना, वॉल डाल दी। और फिर वॉल के उस भीतर उस साइड पे पानी बहता है, है ना, पानी लिया जाता है। अब पूरा लिया जाता है क्या? नहीं, साल भर बचाना है ना अपने को, डैम का यूज़ क्या है, सेव करना, राइट। सेम चीज़ अपने यहाँ पे भी होती रहती है। कैसे होती रहती है? देखिए ये जो पानी भरा हुआ है ये अपना वी है, ये अपना क्या है, वोल्टेज है। हाँ जी, बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा है। ये जो वॉल दिख रही है ना आपको, ये जो वॉल दिख रही है यहाँ पे, ये वॉल का मतलब है रजिस्टर, ये वॉल का मतलब है resistor, that is R, right, R. अभी वोल्टेज भेज रहा है, बहुत ज़्यादा प्रेशर है ना, इस साइड पे सोचिए यार, इस साइड पे पानी का प्रेशर कितना ज़्यादा रहेगा, बहुत ही ज़्यादा रहेगा, क्योंकि भारी भारी तादाद में अपने पास पानी है, राइट। रजिस्टर क्या करेगा, उसको रोकने का काम करेगा और जितना चाहिए उतना ही यहाँ पे भेजेगा। देखो मैं एरो डाल रहा हूँ, जितना चाहिए उतना ही यहाँ पे भेजेगा और ये रहेगा अपना करंट जिसको हम लोग कहते हैं I. Are you getting my point? तो दो तरीके का काम होगा, to convert voltage into the current and दूसरा चीज टू रजिस्ट, टू रजिस्ट, जितना चाहिए उतना ही वो भेजेगा, जो नहीं चाहिए उसको वही रोक देगा। Are you getting my point? मतलब सेविंग का भी काम कर रहा है जनाब। ये रजिस्टर दिखता इतना है, कम ऑन, छोटा पैकेट बड़ा धमाका है, राइट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। आगे बढ़ रहा हूँ, आगे बढ़ रहा हूँ। अभी देखिए मुझे इतना सब कुछ तो समझ गया बाबा जी, इतना सब कुछ तो समझ गया, तो यार कंडीशन क्या है? कंडीशन ये है कि फिजिकल क्वांटिटी जो है, फिजिकल क्वांटिटी जो है, quantity of conductor, of conductor should remain same, should remains, remains same. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फिजिकल क्वांटिटी मतलब क्या है, एरिया है, वॉल्यूम है, क्रॉस सेक्शनल एरिया, ये सब कुछ क्या रखना पड़ेगा आपको, सेम रखना पड़ेगा पूरे कंडक्टर के लिए। ऐसा नहीं इधर जाड़ा लिया इधर पतला लिया, ऐसा नहीं चलेगा। पूरे कंडक्टर अपना क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए, तब जाके Ohm's LAW क्या होगा, एप्लीकेबल होगा। तो Ohm's LAW जो होता है, V is directly proportional to I हो गया, right, V is directly proportional to I हो गया। तो इसको इक्वालिटी में लिखने के लिए क्या करूंगा, I into R, where R is nothing but, come on, R is equal to resistor.
रेजिस्टेंस, ओके, रेजिस्टेंस, ओके, जिसका यूनिट क्या रहना है, ओम रहना है, जिसका यूनिट क्या रहना है, ओम रहना है। ये तो हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ लिया है। इसको ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन में थोड़ा बताना चाहता हूँ यहाँ पे, तभी मज़ा आएगा, नहीं तो ज़्यादा मज़ा नहीं आने वाला है यहाँ पे। देखिए, देखिए बिल्कुल वी आई कैरेक्टरिस्टिक, ये यहाँ पे हो गया वोल्ट, है ना, यहाँ पे हो गया एम्पियर, है ना, एक्स एक्सिस के ऊपर वोल्ट, वाई एक्सिस के ऊपर एम्पियर। तो जैसे जैसे मैं वोल्ट बढ़ा रहा हूँ, मेरा करंट भी क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। देखिए इस तरीके से, इस तरीके से ऐसा होना चाहिए मेरा। लेकिन किस सिचुएशन पे क्या होता है, इस सिचुएशन पे क्या होता है, इधर मैंने रजिस्टर लगा दिया आर, तो इस रेजिस्ट, इस सिचुएशन पे मेरा वोल्ट, वोल्टेज जो है वो बढ़ता रहता है, लेकिन करंट जो है वो उधर ही रख, रुक जाता है। करंट क्या होता है, उधर ही रुक जाता है। देखिए करंट इसी पॉइंट पे रुक गया, करंट इसी पॉइंट पे रुक गया, लेकिन यहाँ से वोल्टेज क्या हो रहा है, देखिए वोल्टेज क्या हो रहा है, बढ़ते जा रहा है। देखिए वोल्टेज क्या हो रहा है, बढ़ते जा रहा है, लेकिन करंट क्या हो गया, रुक गया वहाँ पे। किसके वजह से, ये रजिस्टर की वजह से। एनी डाउट, एनी कंफ्यूजन, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। मतलब ये पूरे के पूरे ग्राफ को मैं ऐसे बोल सकता हूँ कि this is what, this is what ideal Ohm's law, ideal Ohm's law. Are you getting my point? मतलब आइडियल मतलब जो उसने स्टेटमेंट कहा है सर ओम्स ने, उन्होंने ही जो बोला है उसको आइडियल OHM'S LAW कहते हैं। लेकिन practically is it possible? No. तो ये हो गया practical, practical OHM'S LAW. Are you getting my point? तो मेरा जो ग्राफ है वो दो अंदाज में दिखाया जाएगा, ideal OHM'S LAW and practical OHM'S LAW. Any doubt, any confusion, please let me know in the comment section, right. तो ये हो गया मेरा एक्चुअल OHM'S LAW. अब मैं थोड़ा आगे बढ़ना चाहता हूँ, इस OHM'S LAW के रिलेटेड कुछ हम लोग क्या करेंगे, सम देखेंगे। ये पहला सवाल आपके BEE का पहला सवाल श्री गणेशा करेंगे। चलिए, an EMF source of 8 volt, देखिए क्या क्या दिया है ना, उसको लिखने की कोशिश करिए, राइट। ईएमएफ, ईएमएफ मतलब क्या दिया है, देखिए गिवन क्या क्या है मेरे पास, गिवन क्या क्या है, ईएमएफ, ईएमएफ, ईएमएफ मतलब वोल्ट कितना दिया है, 8 वोल्ट दिया है। Is connected to a purely resistive electrical appliance, okay, मतलब लाइट बल्ब या फैन जो भी है। एंड इलेक्ट्रिक करंट 2 एम्पियर, अच्छा यहाँ पे लिखना चाहिए करंट, करंट, करंट मतलब क्या, आई, आई कितना है 2 ampere, that's amazing. Flows through it. Consider the conducting wires to be resistance free, मतलब वायर के अंदर कुछ रेजिस्टेंस नहीं है, right. Calculate the resistance offered by the electric appliance, मतलब ये इलेक्ट्रिक अप्लायंस में मुझे कौन सा रजिस्टर, कौन से ओम का रजिस्टर लगाना पड़ेगा, ये मुझे देखना पड़ेगा। तो सिंपल बात है, मुझे आर फाइंड आउट करना है, तो जाहिर सी बात है मेरा फॉर्मूला कौन सा यूज होगा, देखिए फॉर्मूला कौन सा यूज होगा, according to, according to OHM'S LAW, बहुत important, according to OHM'S LAW. Yes बच्चों, अकॉर्डिंग टू OHM'S LAW, क्या है OHM'S LAW?
V is directly proportional to I, तो V is equal to I R हो गया, राइट जी। कौन सी कौन सी वैल्यू मुझे पता है, सब कुछ सब्सटीट्यूट करेंगे। Therefore V is equal to I R, तो V के जगह पे देखिए V की वैल्यू कितनी थी बच्चों, V की वैल्यू कितनी थी, V की वैल्यू 8 थी, I की वैल्यू 2 थी, तो यहाँ पे मैं डालूँगा 8 which is equal to two R. Therefore R is equal to eight by two, therefore अपनी R की वैल्यू हो गई 4 ओम। दी मोस्ट इंपॉर्टेंट, मतलब मुझे कितने का रजिस्टर वो इलेक्ट्रिक अप्लायंस में ऑफर करना पड़ेगा, अप्लाई करना पड़ेगा 4 ओम का, तब जाके मेरा इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस जो है, मतलब जो मेरा बल्ब है, फैन है, जो भी आप यूज़ कर रहे हो वो प्रॉपरली चलेगा, उसको कुछ हार्म नहीं होगा। Are you getting my point? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पहला सम था, बहुत बेसिक से शुरुआत कर रहा हूँ मैं, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि इलेवन ट्वेल्थ का अगर आपका फिजिक्स टू वीक भी है, ज़्यादा नहीं आ रहा है आपको, तो भी इस बाबा की प्रवचन में आपका स्वागत है, इस बाबा की दरबार में आपका तहे दिल से स्वागत है, क्योंकि, क्योंकि ये बाबा बिल्कुल बेसिक से लेता है जनाब, क्योंकि उसका विजन, मिशन और गोल बिल्कुल क्लियर है। घटिया इंजीनियर्स नहीं चाहिए, कम ऑन, घटिया इंजीनियर्स नहीं चाहिए, हमें बिल्कुल रिसर्च वाले इंजीनियर्स बनाने हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी OHM'S LAW तो समझ गया सर, उसका कुछ एप्लीकेशन बता दीजिए, तो चलिए ले लेते हैं। Electrical power using OHM'S LAW, बड़ा मज़ेदार कॉन्सेप्ट। मतलब क्या, OHM'S LAW को यूज़ करके मेरा पहला एप्लीकेशन है कि मुझे पावर फाइंड आउट करना है। अच्छा, पावर फाइंड आउट करना है, पावर जिसको आप यूजुअल लाइफ में वैट्स कहते हो, है ना, वैट है ना, वैट मतलब आपका घर का ट्यूबलाइट हो गया, फैन हो गया, गीजर, मिक्सर, एनीथिंग एनीथिंग, उसके ऊपर लिखा रहता है 20 वैट का है, 28 वैट का है, 36 वैट का है, 100 वैट का है। ये सारा सब कुछ क्या है, पावर है। क्या पावर, किसका पावर, जो वो इलेक्ट्रिकल अप्लायंस कंज्यूम करता है, लेता है, उतनी पावर उसको रिक्वायर्ड है। Are you getting my point? तो ये तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, एक दूसरे के साथ वो रिलेट करती है, पी, आई और वी। क्या कह रहा हूँ मैं, पी मतलब पावर, आई मतलब करंट, we मतलब वोल्टेज। देखते हैं किस अंदाज में ये लोग एक दूसरे के साथ रिलेट करते हैं, राइट। तो सबसे पहले पावर का फॉर्मूला होता है P is equal to voltage applied to the conductor और फिर electrical appliance into current, current carried by the conductor. Okay, मतलब सिंपल लैंग्वेज में P is equal to क्या हो गया, V into I. बहुत ही ज़्यादा basic important formula, P is equal to V I. Also, also according to OHM'S LAW, according to According to Ohm's law, yes बच्चों, what is your Ohm's law? According to Ohm's law, what is your Ohm's law? V is equal to I R, V is equal to I R. तो can I substitute P is equal to इस V के जगह पे, I, I will just repeat, इस V के जगह पे I will just substitute I R. तो I R into यहाँ पे I हो गया, therefore P is equal to I square R, P is equal to I square R. तो मुझे पावर के दो फॉर्मूलेज मिल गए, वोल्टेज इनटू करंट एंड दूसरा फॉर्मूला आई स्क्वायर मतलब करंट का स्क्वायर इनटू रजिस्टर। ओके, मतलब कोई भी क्वांटिटी में मुझे दो क्वांटिटी पता है, जैसे कि वोल्टेज करंट पता है तो मैं पावर फाइंड आउट कर सकता हूँ, मुझे वोल्टेज और रजिस्टर पता है तो मैं करंट ढूंढ के मैं पावर का आंसर निकाल ज़रूर सकता हूँ। Any doubt, any confusion, right? अभी आप कहोगे सर इसको एक और अंदाज में भी लिख सकते हैं, ज़रूर ज़रूर। मैं V के जगह पे सब्सटीट्यूट किया ना I R, अब मैं I के जगह पे V by R डाल सकता हूँ। Again, again P is equal to I के जगह पे, I के जगह पे V by R, तो पावर का एक और फॉर्मूला मुझे मिल चुका है, P is equal to V square by R. बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और सिंपल फॉर्मूला। देखो कितने सारे फॉर्मूलेज आप पढ़ रहे हो अभी, राइट। तो P के कितने फॉर्मूले हो गए? तीन फॉर्मूले हो गए। मैंने डेरिवेशन के साथ आपको बताया है। एनी डाउट, एनी कंफ्यूजन? चलो एक काम करते हैं, इन सारे फॉर्मूले को एक डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन में देखते हैं ताकि दिमाग में फिट होने के लिए मज़ा आ जाए। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं सभी को गुजारिश करना चाहता हूँ, अपनी जो वर्टिकल मोबाइल की स्क्रीन है, आप जहाँ पे देख रहे, देख रहे हो, उसको फुल स्क्रीन कर दीजिए, फुल स्क्रीन कर दीजिए, मतलब हॉरिजॉन्टल कर दीजिए, ताकि जो अभी नेक्स्ट डायग्राम आपके सामने आने वाली है इसका स्क्रीनशॉट लेना है आपको, क्योंकि सारे फॉर्मूलेज मैंने एक ही सर्कल में फिट कर दिया है। मैं क्या बोल रहा हूँ, सारे फॉर्मूलेज मैंने एक ही सर्कल में फिट किए। कुछ फॉर्मूले अभी आपको पता नहीं रहेंगे, लेकिन DC CIRCUITS जैसे जैसे आगे बढ़ेगा अपना चैप्टर आपको समझ में आ जाएगा, राइट। चलिए, ये रही वो डायग्राम जिसका इंतज़ार था हमें। देखिए देखिए देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। पी मतलब क्या है अपना? पावर। तो देखो पावर के तीन फॉर्मूलेज मैंने अभी आपको सिखा दिए हैं, V into I, I square R और V square by R, right. Similarly, similarly वही V से, वही V, वही से मैं V भी ढूंढ सकता हूँ, है ना, वही से मैं V भी ढूंढ सकता हूँ, ठीक है। तो V के देखो तीन फॉर्मूले, V is equal to I R, ये तो अपने को बचपन से पता है क्योंकि अपना बाप Ohm's law अपने को पता चल गया, right. V is equal to P by I, V is equal to P by I, देखो V is equal मतलब V into I is equal to P है ना, तो V is equal to P by I हो गया। सिमिलरली यहाँ से, यहाँ से V square by R से मैं ढूंढ सकता हूँ under root of P into R. वैसे ही मैंने R का भी ढूंढना है, वैसे ही मैंने I का भी ढूंढना है। तो मैंने चारों क्वांटिटीज़ में आपको सारे पॉसिबल फॉर्मूलेज यहाँ पे लिख दिए हैं।
ये पूरे सर्कल के अंदर अगर आपको स्क्रीनशॉट निकालना है तो ये सब कुछ मैं यहाँ पे रफ कर देता हूँ ताकि आपको दिक्कत ना हो। ओके जी, तो you can take a screenshot now, it's very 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 important, right. मतलब पावर में आ गया, वोल्टेज में आ गया, रजिस्टर में आ गया, करंट में आ गया, सारे फॉर्मूलेज मेरे, मेरे को पता चल चुके हैं, राइट। तो ये था कुछ बेसिक्स अपने Ohm's law एंड उसके एप्लीकेशंस के रिलेटेड। नेक्स्ट सेशन में हमें क्या-क्या देखना है, नेक्स्ट सेशन हर दिन अभी सेशन अपने चैनल के ऊपर अपलोड होते जाएगा। रात को 9 बजे है ना, मैथ्स का तो सेशन होते ही रहता है अपने चैनल के ऊपर, लेकिन अभी BEE का भी सेशन हम लोग अपलोड कर देंगे। पॉसिबल हुआ तो लाइव लेक्चर भी लेंगे, लेकिन अपलोड ज़रूर कर देंगे। तो चैप्टर वाइज अपने यहाँ पे बिल्कुल होने वाला है सब यूनिवर्सिटीज़ के लिए। आपकी यूनिवर्सिटी मुंबई होने दो, पुणे होने दो, नागपुर होने दो, नासिक होने दो, नॉर्थ महाराष्ट्र होने दो, जो भी रहे आपकी यूनिवर्सिटी, प्राइवेट डीम्ड यूनिवर्सिटी भी रहेगी ना, तो भी अपने चैनल के ऊपर आपको इन सारे सब्जेक्ट्स के आपके पॉसिबल, पॉसिबल चैप्टर्स के सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे। तो ज़रूर आपको क्या करना है, सब्सक्राइब करते रहना है एंड लाइक करना है यार। आपका एक एक लाइक मेरे लिए बहुत एनर्जी देता है, पता है आपको, बहुत बड़ी एनर्जी देता है। और वही एनर्जी के साथ हम लोग आपके लिए बिल्कुल क्वालिटी एजुकेशन लेके आए हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में, क्योंकि हर बच्चा अफोर्ड नहीं कर पाता ना यार। क्लास लगाओ, नोटबुक लो, टेक्स्ट बुक लो, नोट्स खरीदो, जेरोक्स निकालो, तो जनाब ये सब कुछ हम लोग कर रहे हैं सिर्फ आपके लिए। तो आपका क्या बनता है, आपका लाइक ज़रूर बनता है, अपने फ्रेंड्स लोग के साथ शेयर ज़रूर बनता है, एंड सब्सक्राइब, सब्सक्राइब तो बनता ही बनता है, बाजू में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना ऑल नोटिफिकेशंस पे, राइट। जाते जाते वापस व्हाट्सएप ग्रुप एंड फेसबुक एंड अपना टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन करना है आपको। नीचे गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक आपको मिल जाएगा, राइट। तो BEE एंड मैथ्स के से, मैथ्स के सेशंस अपने हर दिन रहेंगे, तो ज़रूर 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 इसका आप फ़ायदा उठाइए एंड ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए। तो आज के लिए यहाँ पे ही रुकाते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye, take care and thank you very much guys.